Hello friend, welcome to your own channel Dailystock. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम Prime Fresh फूड के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Prime Fresh के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए, ये जो कंपनी है ये वेजिटेबल्स और फूड को सप्लाई करने का ये कंपनी काम करती है और जिसके अंदर अगर हम देखेंगे तो उसके सोर्सिंग और उसके प्रोसेसिंग से रिलेटेड हमें यहाँ पे ये कंपनी का एक्सपर्टीज नजर आता है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो ये कंपनी एफ एन वी को भी डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करती है डोमेस्टिक और ग्लोबल मार्केट दोनों में। एफ एन वी का मतलब ये होता है कि फूड्स एंड वेजिटेबल्स, तो ये दोनों को ये, अ, डोमेस्टिक और ग्लोबल मार्केट में भी हमें यहाँ पे सेंड करती हुई नजर आती है। डोमेस्टिक यानी कि अपने इंडिया मार्केट में सेल करती है, ग्लोबल यानी कि एक्सपोर्ट भी ये कंपनी हमें करती हुई नजर आती है। तो देखिए, अभी 149 करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है। एसएमई प्लेटफॉर्म पे ये कंपनी अभी लिस्टेड है। अगर हम पी रेशियो की बात करेंगे तो 46.7 का हमें यहाँ पे पी रेशियो नजर आता है, 17.9 का यहाँ पे बुक वैल्यू है। तो अगर हम बुक वैल्यू से कंपैरिजन में अगर हम देखेंगे तो अराउंड यहाँ पे 7 टाइम्स के लगभग हमें यहाँ पे प्राइस टू बुक वैल्यू पे ये कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। बाकी डेट यहाँ पे कंपनी का काफी नॉर्मल है, तो ये डेट से रिलेटेड हमें यहाँ पे कोई इश्यूज नजर नहीं आते हैं। आर ओ सी की अगर हम बात करेंगे 21.2 परसेंटेज का आर ओ सी है और रिटर्न ऑन, अ, इक्विटी भी यहाँ पे कंपनी का 16.3 परसेंटेज पे हमें नजर आता है। तो देखिए, छोटी कंपनी के बावजूद जो जो यहाँ पे नंबर्स पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखेंगे तो प्राइस टू बुक वैल्यू हमें यहाँ पे थोड़ा कॉस्टली नजर आता है, लेकिन मेरे ख्याल से, अ, जो छोटी कंपनीज होती है वहाँ पे price to book value ratio इतना ज्यादा मैटर नहीं करना चाहिए। अब अगर हम ग्रोथ वाइज अगर हम देखेंगे तो देखिए, अ, धीरे धीरे यहाँ पे कंसिस्टेंट वे में ये कंपनी ग्रो कर रही है। यहाँ पे 44 करोड़ के रेवेन्यू से यहाँ पे 77 करोड़ के रेवेन्यू पे ये कंपनी आ चुकी है और यहाँ पे 1 करोड़ 28 लाख रुपीस के प्रॉफिट से यहाँ पे 3 करोड़ 29 लाख रुपीस पे कंपनी के नेट प्रॉफिट के नंबर्स आ चुके हैं। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो चार लगातार ईयर्स में अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली ये कंपनी के नंबर्स ग्रो हो रहे हैं, एक कंसिस्टेंट ग्रोथ यहाँ पे कंपनी ने दिखाई है। तो ये हमें इंडिकेशन देता है कि कंपनी धीरे धीरे एक अच्छे लेवल से ग्रो करना चाहती है और मेरे ख्याल से जब कंपनी के लिए अपॉर्चुनिटी रहेगी तो वहाँ पे कंपनी एक अच्छे लेवल से भी अपने आप को ग्रो करने की कोशिश करेगी। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे हाफ ईयरली नंबर्स है कंपनी के, तो ये आप ये मत समझिएगा कि ये क्वार्टरली नंबर्स हैं। तो यहाँ पे 6 महीने में 19 करोड़ के रेवेन्यू के नंबर्स थे, फिर उसके बाद में 28 करोड़ का रेवेन्यू था कंपनी का। और यहाँ पर अगर आप देखोगे कि एकदम से रेवेन्यू का नंबर कम क्यों हो गया, क्योंकि देखिए अप्रैल से जून वाले क्वार्टर में कोविड की सेकंड वेव थी तो उसकी वजह से ये फर्क पड़ा था। बाकी अगर हम मार्च 2021 वाले हाफ ईयर में अगर आप देखोगे तो वहाँ पे 40 करोड़ के रेवेन्यू कंपनी के आ गए थे, प्रॉफिटेबिलिटी फिर से ऑन ट्रैक आ गई थी। और ये वाले क्वार्टर में फिर से यहाँ पे, अ, क्वार्टर मेरा कहने की आदत है, लेकिन हाफ ईयरली में यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू फिर से गिर गया था और प्रॉफिटेबिलिटी वहाँ पे कम होती हुई हमें नजर आई थी। तो देखा जाए तो धीरे धीरे कंसिस्टेंट वे में ये कंपनी ग्रो कर रही है। तो कभी डिमांड वगैरह थोड़ी ज़्यादा रहती है, कभी थोड़े लॉजिस्टिक के प्रॉब्लम्स वगैरह रहते हैं, तो उसकी वजह से यहाँ पे फर्क रहा है। बाकी नंबर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो कंपनी के नंबर्स हमें यहाँ पे अच्छे नजर आते हैं और इतने ज़्यादा अच्छे नहीं है, लेकिन बुरे भी हमें यहाँ पे कंपनी के नंबर्स नजर नहीं आते हैं।
अब देखिए यहाँ पर अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो देखिए प्रमोटर्स का होल्डिंग यहाँ पे लगातार बढ़ रहा है। मार्च 2021 में ये नंबर 58.21 परसेंटेज पे था और अभी ये नंबर 60.95 परसेंटेज पे नजर आता है, यानी कि मोर देन 2.5 परसेंटेज से यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग बढ़ी है, तो हमें इसे पॉजिटिव वे में लेना चाहिए। बाकी बीच में यहाँ पे एफ ने भी होल्डिंग थी, लेकिन एफ की होल्डिंग यहाँ पे पूरी सेल हो गई है और बीच में अगर आप देखोगे तो स्टॉक काफी ज्यादा लोअर सर्किट भी लगा रहा था, तो वहां पे मेरे ख्याल से एफ ने सेल किया होगा, उसी का फर्क यहाँ पे हमें दिखा होगा। बाकी यहाँ पे rest of the holding public के पास ही, तो देखिए रिटेल इन्वेस्टर्स और जो एच एन आई होते हैं मेन उन्हीं की होल्डिंग हमें यहाँ पे नजर आती है। यहाँ पे एफ आई और डी एच की अगर आप देखोगे डेढ़ सौ करोड़ का मार्केट कैप है, जब लोअर सर्किट अपर सर्किट लगते हैं तो जहाँ पे लिक्विडिटी से रिलेटेड इतने ज्यादा प्रॉब्लम है तो वहाँ पे एफ आई और डी एच इतना ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करेंगे। अब देखिए ऑपरेटिंग कैश फ्लोज की अगर हम बात करेंगे, ऑल्दो कंपनी के ऑपरेटिंग कैश फ्लोज नेगेटिव है, लेकिन मेरे ख्याल से इसमें यहाँ पे जो छोटी कंपनीज होती है वहाँ पे कैश फ्लो थोड़े से नेगेटिव ही रहते हैं। वहाँ पे थोड़ा ज़्यादा कंपनी को पहले एक अच्छा खासा मार्केट बनाना पड़ता है, अपने प्रोडक्ट को डेट पे देना पड़ता है, यानी कि जो डेटर्स होते हैं यानी कि तो वहाँ पे उस पर देना पड़ता है, तो उसकी वजह से कैश फ्लोज यहाँ पे नेगेटिव हमें देखने को मिल रहे हैं। बाकी इन्वेस्टिंग में अगर हम देखेंगे तो हर साल थोड़ा थोड़ा ये कंपनी इन्वेस्ट कर रही है। तो देखिए फूड्स एंड वेजिटेबल्स को अच्छे से करके वो स्टोर करने का काम भी, तो ज़्यादा री इन्वेस्टमेंट का भी यहाँ पे कंपनी का काम हमें नजर नहीं आता है। बाकी अगर आप देखोगे तो ऑपरेटिंग कैश फ्लो में जो हमें इनफ्लो देखने को मिला है, तो ये कंपनी ने जो डेट लिया है उसका हमें यहाँ पे इनफ्लो देखने को मिला है। तो देखिए 124 रुपीज पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है। देखिए जिस तरीके से यहाँ पे वन वे रैली हमें यहाँ पे देखने को मिली थी, जहाँ से ये रैली स्टार्ट हुई थी और वही से ये स्टॉक हमें यहाँ पे गिरता हुआ नजर आया और यही पे रैली कम हमें होती हुई नजर आई थी। तो देखिए एज अ होल देखा जाए तो 219 का यहाँ पे ऑल टाइम हाई है, वहां से अगर आप कंपेयर करोगे तो अराउंड हंड्रेड रुपीज ये स्टॉक गिरा है। तो हाँ, अगर हम परसेंटेज वाइज अगर हम बात करेंगे मोर देन फोर्टी परसेंटेज का करेक्शन हमें यहाँ पे नजर आता है, तो मेरे ख्याल से क्या करेक्शन देखना चाहिए, तो देखना तो चाहिए। और मेरे मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए कंपनी यहाँ पे अच्छी नजर आती है, लेकिन देखिए जब स्टॉक फोर्टी परसेंट गिरा है तो आप इमेजिन कीजिए अगर आपने इस कंपनी को यहाँ पे दो सौ उन्नीस पे अगर बाय किया होता और क्या आप इसको अभी तक होल्ड करते हो, जहाँ पे लगभग मिनिमम इन्वेस्टमेंट लगभग तीन लाख रुपए का होना चाहिए और वहां पर अगर आप एक लाख बीस हजार रुपए के लॉस में तो क्या आप अभी तक इस स्टॉक को होल्ड करते, तो ये आपने यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। तो मेरे ख्याल से कंपनी एज अ होल अच्छी नजर आती है, लॉन्ग टर्म पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए एक अच्छी ग्रोइंग इंडस्ट्री में कंपनी काम कर रही है। मेरे ख्याल से अगर इन्वेस्ट करना है तो इन्वेस्ट किया जा सकता है। और ये ध्यान में रखिएगा कि लिक्विडिटी काफी कम रहती है, अगर लिक्विडिटी रिस्क लेना अगर आपको आता है तो ये अपने यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Prime Fresh के डिटेल एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.